हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की स्पेशल वीडियो में हम देखने वाले हैं मराठा साम्राज्य से बनने वाले सारे इम्पोर्टेंट सवाल। इस वीडियो में हम 90 प्लस क्वेश्चंस को कवर करेंगे, ठीक है, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेंगे। और अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है तो यकीनन मानो इन्हीं 90 क्वेश्चन में से आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है indian history का। हर एक एग्ज़ाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा प्लीज़, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, मराठाओं के उत्कर्ष के महत्वपूर्ण कारण क्या थे? तो कौन-कौन से महत्वपूर्ण कारण थे दोस्तों? तो देखते हैं, महाराष्ट्र की भौगोलिक स्थिति, औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति, मराठा धर्म सुधारकों का प्रभाव, शिवाजी द्वारा दक्षिण के शासकों से आर्थिक व सैन्य सहायता प्राप्त करना और शिवाजी का जुझारू व्यक्तित्व। तो इन पांच ऑप्शन में से जो महत्वपूर्ण कारण थे दोस्तों, वह महत्वपूर्ण कारण कौन सा था? तो महाराष्ट्र की भौगोलिक स्थिति, औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति, ठीक है, फिर मराठा धर्म सुधारकों का प्रभाव और शिवाजी का जुझारू व्यक्तित्व, ठीक है। तो एक, दो, तीन और पाँच जो दिया है वह ऑप्शन नंबर सी मतलब हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है। जो ऑप्शन नंबर फोर है ये यहाँ पर कारण नहीं था मराठाओं के उत्कर्ष का, तो याद रखना ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है हमारा, मराठाओं ने सर्वप्रथम किसके अधीन कार्य कर प्रशासनिक अनुभव प्राप्त किया? तो किसके अधीन कार्य किया था? तो यह किया था देवगिरी के यादवों के अधीन, याद रखना। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता हो तो एक लाइक जरूर करना, ठीक है। फिलहाल बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। मराठाओं के बर्गीगिरी गुण का सबसे पहले और सबसे अधिक उपयोग किसने किया? तो बर्गीगिरी मतलब कि गुरिल्ला युद्ध प्रणाली का जो उपयोग किया था ये सबसे पहले किया गया था मलिक अंबर ने। किसने किया था? मलिक अंबर ने। नेक्स्ट सवाल है हमारा, निम्नलिखित में से गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन था? तो गुरिल्ला युद्ध का जो पथ प्रदर्शक माना गया था ये माना गया था शिवाजी को। इंपॉर्टेंट सवाल है, देख सकते हो एसएससी में ऑलरेडी ये पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट सवाल है हमारा, शिवाजी के प्रशासन ने पेशवा कहा जाता था। आपको बताना है कि शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? तो पेशवा कहा जाता था प्रधानमंत्री को। आईएमपी सवाल पूछा जाता है ये भी।
नेक्स्ट सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, चौथ क्या था? तो चौथ जो था दोस्तों यह था पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी द्वारा लगाया गया भूमि कर। ठीक है, एक प्रकार से टैक्स कहलाता था, कौन सा? चौथ, तो याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? तो मराठा राज्य का जो दूसरा संस्थापक कहा गया है ये कहा गया है बालाजी विश्वनाथ को। किसे? बालाजी विश्वनाथ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित यूरोपीय शक्तियों में किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की? तो निम्नलिखित जो शक्तियाँ थी उनमें से शिवाजी को तोपें प्रदान की गई थी, यह तोपें प्रदान की गई थी दोस्तों अंग्रेजों के द्वारा। याद रखना, जो शिवाजी को तोपें प्रदान की गई थी वो अंग्रेज के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट सवाल है हमारा, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? तो किस संधि के द्वारा किया था किलों को हस्तांतरित? तो यह किया गया था पुरंदर की संधि के द्वारा। याद रखना, इसे देख सकते हो, ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। टेन नंबर क्वेश्चन है, शिवाजी का राज्य अभिषेक कहाँ पर हुआ था? दोस्तों इसे भी आईएमपी लगा लीजिए और रट लेना मैं बोलता हूँ, ठीक है, काफ़ी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिला है। तो शिवाजी का जो राज्य अभिषेक हुआ था यह हुआ था रायगढ़ में। कहाँ पर? रायगढ़, याद रखना। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा, ठीक है, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? तो किसके शासनकाल में संभाजी की हत्या की गई थी ये आपसे पूछा है। तो संभाजी की जो हत्या की गई थी ये औरंगजेब के शासनकाल में की गई थी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा तो एक लाइक ज़रूर करना, और आपको सारे क्वेश्चन अगर इम्पोर्टेंट और अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक करना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, ताकि ऐसे ही इम्पोर्टेंट वीडियो आपको डेली की तरह मिलती रहे, ठीक है। और मैंने काफ़ी सारे टॉपिक वाइज objective कवर किए हैं टॉपिक वाइज, ठीक है, उन वीडियोस को भी ज़रूर देखेगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी जो थी यह थी रायगढ़ में। कहाँ पर? रायगढ़, याद रखना। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारा, पानीपत की तीसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी?
ये भी देख सकते हो कितनी एग्जाम में पूछा है, रेलवे, एसएससी, सीडीएस, यूपीपीएससी, ठीक है, काफ़ी सारे एग्जाम में ये ऑलरेडी पूछा गया क्वेश्चन है। तो पानीपत की तीसरी लड़ाई जो हुई थी सत्रह सौ इकसठ में हुई थी और यह हुई थी किसके बीच? तो याद रखना बाजीराव एवं अहमद शाह अब्दाली के बीच। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे, तो जो शिवाजी थे यह प्रभावित थे जीजाबाई से। किससे? जीजाबाई से। नेक्स्ट सवाल, अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में थी? तो ये भी रट लेना, पूछा जाता है दोस्तों, ठीक है। जितने भी मैं आईएमपी बता रहा हूँ ये हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलते हैं दोस्तों एग्जाम में, इग्नोर मत कीजिएगा, ठीक है। तो अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किस शासन के आ, किस शासक के शासनकाल में थी? तो ये जो थी यह शिवाजी के शासनकाल में था अष्ट प्रधान मंत्री परिषद। नेक्स्ट सवाल है, शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन माने गए थे? तो शिवाजी के जो राजनीतिक गुरु माने गए थे, तो ये आई थिंक आपको पता होना चाहिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो शिवाजी के राज राजनीतिक गुरु जो थे ये थे कोंडदेव, दादाजी कोंडदेव। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है, ठीक है। तो सारे ऑप्शन शिवाजी से रिलेटेड ही है, तो बताना है आपको। तो चलिए देखते हैं, जो शाहजी भोसले थे, ठीक है, ये कौन थे? तो ये शिवाजी के पिता थे। जीजाबाई की मैं बात करूँ तो ये शिवाजी की माता थी। समर्थ रामदास जो थे ये कौन थे? तो शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु माने जाते थे। और दादाजी कोंडदेव, अभी मैंने बताया कौन थे, तो शिवाजी के संरक्षक माने गए थे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही मिलान राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। Next question, question number eighteen, Shivaji को कर्म दर्शन का उपदेश देने वाले एवं शिवाजी के पुत्र संभाजी को मराठाओं की संगठित करने एवं महाराष्ट्र धर्म को प्रचारित करने का उपदेश देने वाला मराठा संत कौन था? तो मराठा संत में अगर मैं बात करूँ तो एक ही नाम सबसे प्रसिद्ध है दोस्तों, वो कौन सा है? तो याद रखना समर्थ रामदास, ये इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, दासबोध के रचनाकार हैं। तो दासबोध के जो रचनाकार थे वो कौन थे? समर्थ रामदास, देख सकते हो। नेक्स्ट, लॉर्ड वेले, वेलेस्ली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था। तो लॉर्ड वेलेस्ली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला जो पहला मराठा सरदार था वो था पेशवा बाजीराव द्वितीय, याद रखना इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरजामी प्रथा किससे संबंधित थी? तो सरजामी जो प्रथा थी यह संबंधित थी दोस्तों मराठा भू राजस्व व्यवस्था से। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल 22 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। वह कौन सेना नायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने सोलह सौ उनसाठ में शिवाजी को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था? तो वह कौन सा सेना नायक था? तो वह था अफजल खां। अफजल खां राइट आंसर है यहाँ पर। नेक्स्ट सवाल है, शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? आईएमपी सवाल है ये भी। तो जो शिवाजी थे आ, कौन सा कहाँ पर कैद थे ये आपसे पूछा है। जो शिवाजी थे मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे ये आपसे पूछा है। तो इसका सही राइट आंसर होगा आगरा। ठीक है, आगरा में कैद थे। नेक्स्ट सवाल, ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो ये तो आई थिंक आपको पता होना चाहिए, काफ़ी चर्चित और काफ़ी फेमस क्वेश्चन है। तो जो ग्वालियर राज्य की स्थापना की गई थी ये की गई थी जीवाजी राव सिंधिया के द्वारा। ठीक है, जीवाजी राव सिंधिया के द्वारा। नेक्स्ट सवाल 25 नंबर क्वेश्चन, एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा, वह कौन था? तो वो कौन सा इतिहासकार था जिसने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं द्वारा, स्वयं की आंखों द्वारा देखा था? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा काशीराज पंडित। काशीराज पंडित। नेक्स्ट सवाल, शिवाजी द्वारा दुर्गों पर किए गए अधिकार का सही क्रम कौन सा होगा? तो जो सही क्रम होगा दोस्तों वो कौन सा होगा? सिंहगढ़, कोंडाना, तोरण, पुरंदर, फिर रायगढ़। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही क्रम हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है, कौन सी घटना कब हुई थी? तो जो बीजापुर के सरदार अफजल खां की हत्या हुई थी यह हुई थी 1659 में।
दक्कन के मुगल सूबेदार शाइस्ता खां पर पूना में हमला जो हुआ था ये हुआ था 1663 में। सूरत की जो प्रथम लूट हुई थी ये हुई थी 1664 में और सूरत पर जो दूसरी लूट की गई थी ये 1617 में की गई थी। तो देख लेना, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, जो कि सही मिलान है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 28 नंबर क्वेश्चन, शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो जो शिवाजी का जन्म हुआ था ये हुआ था शिवनेर के दुर्ग में। कहाँ पर? शिवनेर के दुर्ग में। नेक्स्ट सवाल है, शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए थे? तो शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में उपस्थित हुए थे तो कब हुए थे दोस्तों? तो याद रखना 1665 में। ठीक है, 1665 यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। सॉरी दोस्तों, ये जो शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में उपस्थित हुए थे ये उपस्थित हुए थे सोलह सौ छाछठ में। ठीक है, सोलह सौ छाछठ में, याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल है हमारा, संभाजी के बाद मराठा शासन को निम्नलिखित में से किसने सरल एवं कारगर बनाया? तो संभाजी के बाद जो मराठा शासन को सरल और कारगर बनाया था ये बनाया गया था बालाजी विश्वनाथ के द्वारा, बालाजी विश्वनाथ के द्वारा। नेक्स्ट सवाल है हमारा 31 नंबर क्वेश्चन है, शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखभाल करता था वह कौन था? तो वह था सुमंत। कौन था? सुमंत, याद रखना। नेक्स्ट सवाल, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो शिवाजी को जो राजा की उपाधि प्रदान की गई थी यह की गई थी औरंगजेब के द्वारा। किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा। अगला सवाल है, शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्य अभिषेक करवाया? इंपॉर्टेंट सवाल। तो कब राज्य अभिषेक करवाया था? तो यह करवाया था जून 1674 में, 1674 में, याद रखना। अगला सवाल देखते हैं 34 नंबर क्वेश्चन, काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने शिवाजी का राज्याभिषेक करवाया? तो यह करवाया था विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट ने। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, अपने राज्य अभिषेक के उपलक्ष्य में शिवाजी ने क्या नहीं किया?
तो क्या नहीं किया था? सभी प्रकार के कर हटा लिए, ये नहीं किया था बस, ठीक है। बाकी ये तीनों ऑप्शन जो है यह शिवाजी द्वारा किया गया था राज्य राज्य अभिषेक के उपलक्ष्य में, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान था। तो शिवाजी का जो अंतिम सैन्य अभियान था वो क्या था? कर्नाटक अभियान। याद रखना इसे, कर्नाटक अभियान राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी थी? तो पहाड़ी चूहा और साहसी डाकू की जो संज्ञा दी गई थी ये दी गई थी औरंगजेब के द्वारा। किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा। नेक्स्ट सवाल, शिवाजी के समय में अष्ट प्रधान कहा जाता था। तो अष्ट प्रधान कहा जाता था आठ मंत्रियों की एक परिषद को। आठ मंत्री आठ मंत्रियों की एक परिषद को कहा जाता था दोस्तों, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है, ठीक है। तो जो अष्ट प्रधान के सदस्य थे और उनका क्या अर्थ है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखते हैं, जो मजूमदार अमात्य है वह वित्त मंत्री एवं राजस्व मंत्री कहलाता था। वाक्या वाक्यानवीश मंत्री जो था उसे गृह मंत्री की संज्ञा दी गई थी। सुमंत और दबीर को कहा जाता था विदेश मंत्री। और सुरनिविश या सुरनिस या सचिव इसे क्या कहा जाता था? शाही पत्र विभाग का प्रधान। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, सर ए नौबत का अर्थ था। तो सर ए नौबत का जो अर्थ था वो था सेनापति। क्या था? सेनापति। नेक्स्ट सवाल है, शिवाजी की भू राजस्व व्यवस्था के संदर्भ में क्या सत्य था? तो शिवाजी ने रस्सी द्वारा माप के स्थान पर काठी एवं मानक छड़ी का प्रयोग प्रयोग किया था, तो यह तो बिल्कुल सही है। भू राजस्व की दर आरंभ में कुल उपज का 33% था, जो बाद में बढ़ाकर 40% कर दिया गया, तो ये भी बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर होगा। शिवाजी ने जमींदारी व जागीरदारी का विरोध करते हुए रैयतबाड़ी व्यवस्था को अपनाया, तो ये भी बिल्कुल सही है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर डी जो दिया है उपरोक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट सवाल है फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन, चौथ मुगल क्षेत्रों की भूमि एवं पड़ोसी राज्यों को पड़ोसी राज्यों की आय का चौथा हिस्सा होता था। इस कर को किस वंश के शासकों ने वसूला? तो यह जो वसूला जाता था मराठा वंश के द्वारा वसूला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदेशमुखी की वसूली शिवाजी इस इस आधार पर करते थे कि वे महाराष्ट्र के पुस्त पुश्तैनी सरदेशमुख मुखिया या प्रधान मुखिया थे। सरदेशमुखी राजस्व का कितना प्रतिशत होता था? मतलब प्रधान मुखिया का कितना प्रतिशत होता था ये आपसे पूछा है। तो यह होता था दस परसेंट। कितना? दस परसेंट। नेक्स्ट सवाल, मराठा काल में स्थायी घुड़सवार सेना एवं अस्थायी घुड़सवार सेना कहलाती है। तो क्या कहलाती थी? पागा बरगिर या सिलहदार। तो याद रखना ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, मराठा कालीन घुड़सवार सेना में एक हवलदार के अधीन कितने घुड़सवार होते थे? तो एक हवलदार के जो अधीन घुड़सवार होते थे उनकी संख्या कितनी होती थी? तो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव घुड़सवार होते थे। नेक्स्ट सवाल, मराठा कालीन पैदल सेना में एक नायक के अधीन कितने पायक या पैदल सैनिक होते थे? तो कितने पैदल सैनिक होते थे? तो इसे भी याद रखना, नाइन यहाँ पर राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। फिलहाल बढ़ते हैं आगे। फिर से कहूँगा कि अगर वीडियो पसंद आ रहा तो एक लाइक करना और चैनल पर नए हो या पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट आपको वीडियो डेली की तरह मिलती रहे। तो 47 नंबर क्वेश्चन है हमारा, शिवाजी ने मजबूत नौसेना का गठन किया था। शिवाजी का सर्वप्रथम नौसैनिक बेड़ा कहाँ स्थापित था? तो कहाँ पर स्थापित था? कोलाबा में। कोलाबा यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, किसने प्रतिनिधि का आ, किसी आ, प्रतिनिधि पद का सृजन किया जो पदक्रम में पेशवा से भी ऊपर था? तो प्रतिनिधि पद का सृजन जो किया था यह किया गया था राजाराम के द्वारा, जो कि पेशवा से भी ऊपर का पद माना जाता था। अगला सवाल, शिवाजी के बाद क्रमशः दूसरा छत्रपति एवं दूसरा पेशवा कौन बना? तो कौन बना था? संभाजी एवं कवि कलश। याद रखना, ये भी पूछा जाता क्वेश्चन। अगला सवाल फिफ्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, यहाँ पर सही मिलान करना है। कौन सा छत्रपति किस शासनकाल में आ, किस शासनकाल से संबंधित ये आपको बचाना है।
तो जो संभाजी था उनका शासनकाल था 1680 से 89 तक का, ठीक है। राजा राम का जो था 1689 से 1700 ईसा पूर्व तक, ताराबाई का था 1700 से 1708 तक और साहू प्रथम का था 1708 से 1709 तक। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, देख लेना एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 51 नंबर क्वेश्चन है, किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता है? तो किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल से नाम से जाना जाता है? तो याद रखना साहू शासनकाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठा मंडल या मराठा राज्य संघ की स्थापना किस पेशवा के समय हुई? तो किस पेशवा के समय हुई थी? तो बालाजी विश्वनाथ के समय में हुई थी मराठा मंडल की स्थापना। फिलहाल बढ़ते हैं आगे, फिफ्टी, फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, मुगलों एवं मराठाओं के बीच 1719 ईस्वी की संधि को रिचर्ड टेम्पल ने मराठा साम्राज्य का मैग्नाटा कहा है। यह संधि बालाजी विश्वनाथ एवं सैयद बंधुओं के की, ने किसके नाम पर की? तो किसके नाम पर की थी? मराठा छत्रपति साहू एवं मुगल बादशाह रफ़ी उद रजात के नाम पर। याद रखना ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? तो मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला जो थी वह थी ताराबाई। ताराबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह अंतिम छत्रपति कौन था जिसने संपूर्ण अधिकारों का भोग किया और जिसके बाद मराठा छत्रपति नाम के आ, नाम के राजा रह गए और धीरे धीरे सारी शक्ति पेशवा के हाथ में चली गई? तो वह अंतिम छत्रपति कहलाता था साहू प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन, यही समय है जब हम विदेशियों को अपने देश से निकालकर अमर कीर्ति का अर्जन कर सकते हैं। यदि हम इस सूख रहे पुराने वृक्ष के तने पर आयात करेंगे तो इसकी शाखाएं अपने आप ही गिर जाएगी। यह किसने कहा था? तो यह कहा गया था बालीजा बाजीराव प्रथम के द्वारा। बाजीराव प्रथम के द्वारा कहा गया था। अगला सवाल 57 नंबर क्वेश्चन है, किसे लड़ाकू पेशवा एवं हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था?
तो यह कहा जाता था बाजीराव प्रथम को, बाजीराव प्रथम को। नेक्स्ट सवाल, निम्न में से किसने पुर्तगालियों से सालसेट एवं बेसिन के द्वीपों को छीना था? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा बाजीराव प्रथम। ठीक है, 59 नंबर क्वेश्चन है, किस पेशवा ने मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला को मराठा शक्ति की एक झलक दिखाने के लिए सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया और मोहम्मद शाह को मालवा की सूबेदार पेशवा के नाम करने के लिए विवश किया? तो किस पेशवा के समय हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा बाजीराव प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, किसके समय में मराठा शक्ति अपने चरमो उत्कर्ष पर पहुंची तथा साथ ही मराठा शक्ति का पतन भी आरंभ हुआ? इंपॉर्टेंट सवाल है। तो किसके समय में हुआ था ऐसा? बालाजी बाजीराव, याद रखना। Next question sixty one number question देखते हैं यहाँ पर, पेशवा बाजीराव एवं छत्रपति राम राजा के बीच हुए संगोला संधि के संबंध में क्या सत्य है? तो यह संधि पूना सम्मेलन में सभी प्रमुख मराठाओं सरदारों की उपस्थिति में किया गया, तो ये तो राइट आंसर है। छत्रपति राम, राम राजा द्वारा संगोला नामक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने के लिए कारण यह संगोला संधि कहलाया, तो ये भी बिल्कुल सत्य है। केंद्रीय सरकार का पूरा दफ्तर सतारा से पुनः कर दिया गया एवं पेशवा राज्य का सर्वे सर्वा बन गया, तो ये भी यहाँ पर बिल्कुल सत्य है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा, चारों विकल्प सही है। ठीक है, सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन देखते हैं, किस मराठा सरदार ने पूर्व में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में सत्रह सौ इकतालीस इक्यावन के बीच मराठा शक्ति का प्रस्तार किया एवं बंगाल के नवाब अली वर्दी खां को संधि करने पर विवश किया? तो किस मराठा सरदार ने ऐसा किया था? रघुजी भोसले, रघुजी भोसले यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल, किस मराठा सरदार ने सत्रह सौ अट्ठावन या सत्रह सौ फिफ्टी नाइन में पंजाब विजय किया? तो इसका राइट आंसर होगा Raghunath Rao, Raghunath Rao. Sixty four number question हमारा, किसने दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपनी सेना का वेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवान ए आम की छत से चांदी निकलवा ली? तो किसने निकलवा ली थी? सदाशिव राव भाऊ ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दो मोती जल में घुल गए, सोने की 27 मोहरें खो दी गई, खोई गई, चांदे चांदी और तांबे की जो हानि हुई उसका कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता, यह किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना के विनाश से। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है sixty three sixty six number question है, पानीपत के तृतीय युद्ध में मारे जाने वाले दो महत्वपूर्ण सैन्य सरदार थे, तो कौन से थे? विश्वास राव एवं सदाशिव राव भाऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस इतिहासकार ने कहा पानीपत का तृतीय युद्ध एक निर्णायक युद्ध था, मराठा सेना की मुकुटमणि वही गिर गई थी और इस इस युद्ध के पश्चात मराठाओं के अखिल भारतीय साम्राज्य के स्वप्न नष्ट हो गए? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा जदुनाथ सरकार। जदुनाथ सरकार। अगला सवाल है हमारा, शिवाजी के बाद किसने गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया? तो गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया गया था बाजीराव प्रथम के द्वारा। फिलहाल बढ़ते हैं आगे, 69 नंबर क्वेश्चन हमारा, किस मराठा पेशवा को मैकियावेली कहा जाता था? तो किस मराठा पेशवा को मैकियावेली कहा गया था? तो यह कहा गया, बोला गया था नाना फडणवीस। नाना फडणवीस। नेक्स्ट सवाल, निम्न में से किसने पानीपत के तृतीय युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया? तो पानीपत के तृतीय युद्ध में जो संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया गया था ये सदाशिव राव के द्वारा किया गया था, याद रखना इसे। नेक्स्ट सवाल है, पानीपत के तृतीय युद्ध के परिणामों में परिणामों से पेशवा बाजीराव को गहरा आघात लगा जिससे उनकी मृत्यु हो गई। जो बाजीराव थे तो उनके बाद में पेशवाओं को काल अनुक्रम सजाइए। तो बाजीराव के बाद कौन आया था उन्हें सही क्रम में आपको बताना है। तो जो सही क्रम होगा माधव राव, फिर आए थे नारायण राव, फिर आए थे माधव राव और फिर आए थे बाजीराव द्वितीय। ठीक है, तो ऑप्शन के थ्रू देखा जाए तो एक दो तीन चार यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट सवाल सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, सॉरी सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 1771 में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम द्वितीय को पुनर्स्थापित करने वाला मराठा सरदार था। तो कौन था? सिंधिया जी, महादजी सिंधिया जी।
नेक्स्ट सवाल, किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता था? इंपॉर्टेंट सवाल, ठीक है। तो किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता था? तो यह कहा जाता था दोस्तों माधव राव को, माधव राव को, याद रखना। नेक्स्ट सवाल है, किस पेशवा के आबोध होने के कारण मराठा राज्य की देखरेख बड़ा भाई, बड़ा भाई नाम की बारह सदस्यों की एक परिषद करती थी? तो कौन करता था? माधव राव नारायण। नेक्स्ट सवाल 75 नंबर क्वेश्चन, किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था? इंपॉर्टेंट सवाल, रट लेना इसे भी। तो यह जो हुआ था, यह हुआ था माधवराव नारायण के शासनकाल में आंग्ल मराठा युद्ध। नेक्स्ट सवाल है, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध एवं तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय में मराठा पेशवा कौन था? तो कौन था? बाजीराव द्वितीय। अगला सवाल हमारा, मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? तो मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा जो था वो था बाजीराव द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन 78 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आपको सही मिलान करना है कि कौन सी संधि कब हुई थी। तो देखते हैं, जो सूरत की संधि हुई थी ये हुई थी 1775 में। पुरंदर की संधि ये हुई थी 1776 में। बड़गांव की संधि हुई थी 1779 में और सालबाई की संधि हुई थी 1782 में। तो उम्मीद है समझ में आया होगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। दोस्तों अगर कोई सा क्वेश्चन नहीं समझ में आए तो वीडियो को पॉज करके उसे समझने का कोशिश करना, ठीक है। 79 नंबर क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए, सुमेलित कीजिए। यहाँ पर संधि का नाम बताना है, किस सन में हुई थी कौन सी संधि, ये आपको सही मिलान करना है। तो देखते हैं, जो देवगांव की, देवगांव की संधि हुई थी ये हुई थी 1803 में, मतलब कि 1803 में। सुरजी अर्जुन गांव की संधि हुई थी 1803 में और राजपुर घाट की जो संधि हुई थी ये हुई थी 1805 में। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। फिलहाल बढ़ते हैं आगे, जो हमारा 18 नंबर क्वेश्चन है, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के दौरान सबसे अंतिम संधि थी। तो कौन सी सबसे अंतिम संधि थी? कानपुर की संधि। कानपुर की संधि सबसे अंतिम संधि मानी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठा सचिवालय कहलाता था। तो क्या कहलाता था मराठा सचिवालय? फाद। फाद बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो कि अंग्रेजों एवं मराठाओं के बीच अंतिम युद्ध था का परिणाम हुआ था।
तो क्या परिणाम हुआ था? पेशवा का पद समाप्त कर दिया गया एवं बाजीराव द्वितीय को पेशवा बनाकर बिठूर में रहने के लिए भेज दिया गया। तो ये तो बिल्कुल सही है। पेशवा के प्रदेश पूना को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया, ये भी सही है। अन्य छोटे छोटे राज्य मराठा राज्य कंपनी के अधीनस्थ हो गए, तो ये भी बिल्कुल सही है। ये तीनों जो परिणाम थे ये तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के बीच में हुए, युद्ध के दौरान हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट सवाल 83 नंबर क्वेश्चन है, किस मराठा सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया? तो किसने यूरोपीय ढंग से किया था? तो महादजी सिंधिया, इसका राइट आंसर होगा महादजी सिंधिया। नेक्स्ट सवाल, यहाँ पर आपको फिर से सही मिलान करना है। किस राज्य का संस्थापक कौन था? तो बड़ौदा का जो संस्थापक माना गया था यह माना गया था गायकवाड़। इंदौर का संस्थापक माना जाता है होलकर, नागपुर का संस्थापक माना जाता है भोसले और ग्वालियर का संस्थापक माना जाता है सिंधिया। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल 85 नंबर क्वेश्चन है, किसने कहा था कि मराठाओं का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रांट डफ, ग्रांट डफ, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, सत्रह सौ पिचहत्तर बयासी के प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का निम्नलिखित में से कौन सा परिणाम था? तो कौन सा परिणाम होगा? किसी भी पक्ष की जीत नहीं हुई, ये यहाँ पर बिल्कुल सही परिणाम था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट सवाल है 87 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अहमद शाह अब्दाली के भारत पर आक्रमण एवं पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ने का तत्कालीन कारण क्या था? तो जब जो तत्कालीन कारण था पानीपत की तीसरी लड़ाई का, वो सबसे सही और तत्कालीन कारण चार ऑप्शन में से था, वह मराठाओं द्वारा लाहौर से अपने वायसराय तैमूर शाह के निष्कासन का बदला लेना चाहता था। तो ये यहाँ पर बिल्कुल सही परिणाम था, तत्कालीन कारण था, ठीक है। नेक्स्ट सवाल 88 नंबर क्वेश्चन, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? तो यह था ताराबाई के हाथों में। पूछा गया क्वेश्चन है, आईएमपी है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, शिवाजी का जन्म कब हुआ और कब उन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की? ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन। तो शिवाजी का जन्म हुआ था 1627 में और छत्रपति की जो उपाधि धारण की थी 1674 में की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, छत्रपति शिवाजी की मृत्यु के पश्चात उत्तराधिकार के लिए किस किनके बीच लड़ाई हुई थी? तो यह लड़ाई हुई थी राजा राम एवं संभाजी के बीच। नेक्स्ट सवाल और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है कि पेशवा, पेशवाई को स, कब समाप्त कर दिया गया? ये आपसे पूछा है कि पेशवाई को कब समाप्त कर दिया था? तो ये किया था 1888 में, सॉरी 1818 में, 1818 में, ठीक है। तो उम्मीद है सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। और मैं यही कहूँगा कि मैंने काफ़ी सारे टॉपिक को एमसीक्यू रूप में कवर किया है, उन्हें आप देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से जाके ज़रूर देखिएगा। मैंने इंडियन जियोग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स सभी को टॉपिक वाइज objective के रूप में कवर किया है, जाके ज़रूर देखिएगा। तो यही उम्मीद करूँगा कि आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करोगे, ज़रूर सपोर्ट करोगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट।